Hello students, I am Mohib sir and today we'll continue with the chapter The Necklace. We have already done part 3 of this chapter. Now we're going to start with the part 4 that is the final part of this chapter and we'll see where, where the story is going to end. तो हम लोगों ने तीनों पार्ट पढ़ लिए हैं और अभी हमें पता है कि तीनों पार्ट में स्टोरी में क्या हुआ है। तो आज हम लोग चौथा पार्ट जो है वो करेंगे और उसमें हम लोग देखेंगे कि स्टोरी कहाँ पर ख़त्म होती है। तो फर्स्ट, सेकंड और थर्ड पार्ट में जो हमने पढ़ा था, अगर आप लोगों ने देखा है तो आप लोगों को पता होगा कि स्टोरी अभी तक कहाँ थी। फिर भी मैं लास्ट जो थर्ड पार्ट है उसको मैं थोड़ा सा आप लोगों को रिवाइज़ करा दूँ कि थर्ड पार्ट में हमें पता चला था कि जो मैथिल्डी है उन्होंने जो नेकलेस लिया था वो उन्होंने खो दिया और वो खोने की वजह से उनको बहुत मुश्किल आने लगी, बहुत सारी उधारी उनके ऊपर हो गई थी, बहुत सारे डेप्ट्स उनके ऊपर चढ़ गए थे और वो खोने की वजह से उन्होंने पूरा उसी जैसा एक और नेकलेस उनको ख़रीदना पड़ा और मैडम फॉरेस्टर को उनको वापस देने के लिए वो जाना पड़ा। स्टोरी में क्या हुआ ये हम लोग अभी देखते हैं। From then on Madame Loisel knew the horrible life of the very poor, but she played her part heroically. फिर उसके बाद से मैडम लॉयसेल ने अपनी लाइफ जो है बहुत ही पुअर, गरीबी की तरीके से उन्होंने बिताई, और लेकिन उन्होंने एक अपना पार्ट जो है, अपना जो रोल है वो बहुत अच्छे से हीरोइकली उन्होंने यूज़ किया। हीरोइकली मतलब एक बहुत ही अच्छे इंसान बनकर उन्होंने अपना पार्ट प्ले किया आगे। The dreadful debt must be paid. Dreadful debt मतलब बहुत बड़ी जो उधारी थी वो तो उनको पे करना ही था। She would pay it. उसने ठान लिया था कि वो जो उधारी है वो खुद पे करेगी, वो खुद उसके लिए भी मेहनत करेगी वो उधारी पे करने के लिए। They dismissed their maid. उन्होंने अपने जो घर पे काम करने वाले थे, जो खाना पकाते थे, बर्तन धोते थे, कचरा फेंकते थे या लादी पोछा करते थे, जैसे ज़मीन वगैरह पोंछने का, साफ़ सफाई का काम, उन्होंने उनको निकाल दिया। They changed their lodgings, they rented a garret under the roof. उन्होंने अपनी जो जगह थी रहने की वो जगह चेंज कर दी थी, जहाँ पर ज़्यादा रेंट देना पड़ता था उसकी जगह पे उन्होंने एक गैरेट में अपना घर ले लिया। गैरेट मतलब आप लोग ने देखा होगा कि एक घर के ऊपर एक छोटा सा टेरिस के ऊपर छोटा सा रूम होता है ना, जैसे स्टोर हाउस जैसा रहता है, उसमें वो लोग रहने लगे जिसमें बहुत कम रेंट देना पड़ता है। इससे क्या करेंगे वो लोग पैसे बचाएंगे, काम जो काम वाले को निकाल कर अपने घर से जितने भी चीज़ें हो सकती उतने ज़्यादा सेविंग्स करना उन्होंने शुरू कर दिया। She came to know the drudgery of house work. अब उसे पता चला कि जो घर के काम है, ड्रजरी ऑफ हाउस वर्क में घर के जो काम है वो कैसे होते हैं। The arduous labours of the kitchen. Arduous labours मतलब घर में जो किचन में जितना काम होता है, बर्तन धोना, वो सारे काम भी उसको अभी पता चलने लगे कि ये सारे काम कैसे किए जाते हैं। She washed the dishes, the dirty linen. अब वो अपने ग-, बर्तन धोने लग गई। डर्टी लिनेन, लिनेन मतलब क्लोथ्स, कपड़े धोने लग गई। She carried the garbage down to the street every morning. रोज़ सुबह वो अपना कचरा फेंकने के लिए गार्बेज के लिए नीचे उतर कर गार्बेज फेंकने के लिए जा, जाने लगी। रास्ते के पास जो गा-, गार्बेज रखने के लिए डस्टबिन होता है उसमें। And carried up the water, पानी भरकर ऊपर लेकर आना। Stopping at each landing to catch her breath and dressed like a commoner. हर जगह पर रुक रुक के सांस लेते हुए हर काम में वो अपने आप से करने लग गई थी, जो अपने आप को बहुत ब्यूटीफुल समझती थी कि मैं बहुत बड़ी अमीर लोगों की ज़िंदगी जीऊँगी, और वो अब इस तरीके की ज़िंदगी जीना शुरू हो गई। एकदम कॉमनर, कॉमनर मतलब जो कॉमन लोग रहते हैं ना, एकदम से कॉमन लोगों के जैसे कपड़े। अब सोचो आपने कि उस टाइम पे उसने इतना महंगा, अ, ड्रेस खरीदा था जो बहुत ही अमीर लोग खरीदते हैं, जैसे वैसा ड्रेस खरीदा था, और अब वो एकदम कॉमन लोगों की तरह रहने लगी, कॉमनर लोग की तरह। तो ये सारी चीज़ें उसको करनी पड़ी। She had to bargain at markets, उसको मार्केट में बार्गेन करना पड़ता था कोई भी चीज़ खरीदने के लिए। Quarrel and face insult, quarrel का मतलब है झगड़ना पड़ता था और इंसल्ट फेस करना था और over every miserable sou, miserable sou, sou मतलब जो फ्रांस में एकदम छोटे पैसे होते हैं, जैसे हमारे इधर चार आने आठ आने होते हैं ना, वैसे ही उधर के जो चिल्लर होते हैं ना, उसके लिए तो एक एक पैसे के लिए वो लड़ने लग गई थी, तो क्यों, क्योंकि उसको अभी वो सारी उधारी चुकानी है, इसलिए वो ऐसे हो गई थी। Each month they had to pay some loans, हर महीने उसे कुछ ना कुछ लोन्स पे करना पड़ता था। Renew others get more time, फिर कुछ लोन कहीं से और उधार उठाकर ये वाले को लोन पुराने वाले को देकर दूसरे नए वाले से नए वाले को चुकाना, इस तरीके से वो अपने लोन को चुकाना रख शुरू, शुरू कर दी थी। हर हस्बैंड वर्कड एक्स्ट्रा, अब उसके हस्बैंड जो है मिस्टर लोइसल, वो भी एक्स्ट्रा काम करने लगे। Every evening doing accounts for a tradesmans, तो हर रा-, शाम में वो क्या करते थे, अलग से अकाउंटिंग का काम करते थे जो बिजनेसमैन है उनके लिए। And often late into the night, और हमेशा रात में लेट आते थे क्योंकि काम एक्स्ट्रा करना पड़ता था उनको एक्स्ट्रा कमाई के लिए। He sat copying a manuscript at five sous a page, वो जो मैन्युस्क्रिप्ट होता है वो लिखना शुरू कर दिया उन्होंने। मैन्युस्क्रिप्ट मतलब जो, हाँ, इंसान के हाथों से लिखी हुई चीज़ें होती है ना, डायरी या बुक, वो लिखना शुरू कर दिया। उनको पाँच पेज के, आ, आ, उनको सौ मिलते थे, सौ मैंने आपको जैसा बताया चिल्लर, तो वो उनको मिलते थे। And this life Lasted ten years और इस तरीके की ज़िंदगी उन्होंने दस साल तक बिताई। दस साल ऐसी ज़िंदगी उन्होंने बिताई। इतनी सेविंग्स करके, इतनी सारी चीज़ें करके दस साल तक उन्होंने ये सब चीज़ें किया। At the end of ten years they had paid off everything और दस साल ख़त्म होने तक उन्होंने अपना सारी उधारी जो है वो ख़त्म कर दी, सब कुछ चुका दिया इवन the interest interest भी उन्होंने ख़त्म कर दिया, जो इंटरेस्ट था उधारी के ऊपर वो भी उन्होंने चुका दिया। तो उनकी सारी उधारी उन्होंने ख़त्म की। ख़त्म करने के लिए उनको कितना टाइम लगा? दस साल लगा। आप सोचो एक छोटी सी गलती की वजह से उनको कितना सफ़र करना पड़ा। Madame Loisel looked old now, often she brooded over the past. Madame Loisel जो है अब बूढ़ी हो दिखने लगी थी, पहले तो बहुत ब्यूटीफुल थी पर अब बूढ़ी दिखने लगी। She brooded over the past का मतलब है वो अभी अपने पास्ट को लेकर बहुत ही दुखी रहती थी और सोचती थी कि मैंने क्या गलती कर दी थी। What would have happen if she had not lost that necklace. ऐसी होती थी उनकी ज़िंदगी अगर वो नेकलेस उनसे नहीं खोता था तो अब वो कितना अच्छी ज़िंदगी जी सकते थे अगर वो नेकलेस उनसे गुम नहीं होता था। How strange life is, how fickle. कितनी अजीब ज़िंदगी होती है ना कि how fickle मतलब कैसी चुटकियों में ज़िंदगी बदल जाती है, चेंज हो जाती है, ये वो सोचने लगी। How little is needed for one to be ruined or saved. तो कितनी छोटी सी ज़िंदगी, कितनी अजीब ज़िंदगी है कि एक झटके में ज़िंदगी पूरी ख़राब भी हो सकती है, बर्बाद भी हो सकती है और अच्छी भी हो सकती है। तो ये चीज़ वो सोचने लगी कि कैसे हमने ने हमारी लाइफ को ख़राब कर दिया। अब आगे देखते हैं आगे क्या हुआ। On Sunday as she was walking in the Champs Elysees, suddenly she saw Madame Forestier, still young, still beautiful, still charming. और एक संडे को जब वो वॉक कर रही थी, एक चैम्प्स एल्सिस एक नाम के एक जगह पर वो वॉक कर रही थी, मैडम मटेल्डी जो है वो वॉक कर रही थी और उसने अचानक से वहाँ किसको देखा, मैडम फॉरेस्टियर को देखा। स्टिल यंग, अभी भी यंग दिख रही थी, अभी भी बहुत ब्यूटीफुल लग रही थी वो और चार्मिंग थी। Madame Loisel felt emotional. Madame Loisel जो है उसको बहुत इमोशनल फील हुआ, बहुत भावुक हो गई वो। Should she speak to her, क्या वो सोच रही थी क्या मुझे बात करना चाहिए? यस ऑफ कोर्स, हाँ क्यों नहीं करना चाहिए। And now that she had paid she will tell her all, why not. अब क्योंकि उसने सारे सब उधारी वगैरह सब पे कर चुकी है, सब कुछ तो दे चुकी है वो, तो अब मुझे बात करनी चाहिए, क्यों नहीं करनी चाहिए। She went up to her, good morning Jenny. वो उसके पास गई और उसको बोला गुड मॉर्निंग जेनी। अब जेनी जो है वो मैडम फॉरेस्टर का नाम था। The other astonished to be addressed so familiar by this common woman. अब जो मैडम फॉरेस्टर है वो एकदम एस्टोनिश्ड हो गई, एस्टोनिश्ड मतलब शॉक हो गई, एकदम हैरान हो गई। बोले ये कौन लेडी है इतनी जो मैं मेरे को इतने फैमिलियर, इतने अच्छे से मेरे को जानती, मेरे नाम से मुझे आवाज़ दे रही है, कौन कॉमन लेडी है। Did not recognise हर, और मैडम फॉरेस्टर ने मटल्डी को पहचाना ही नहीं।
She stammered, she stammered, but madam I don't know. तो मैडम फॉरेस्टर जो है वो थोड़ी स्टैमर्ड हो गई। स्टैमर्ड मतलब जैसे रुक जाते हैं ना, थोड़ा सा रुकते रुकते बोलते, वैसा थोड़ा सा रुक कर उसने बोली और बोलकर बोली कि मैं आपको नहीं जानती, you must have made a mistake, आपसे कोई गलती हो रही है। तब मैथल्डी ने बोली no I am Matilda Loisel. अब उसने बताया कि मैं तो मटल्डी लॉयसेल हूँ, तुम्हारी friend. Her friend uttered a cry. Oh, uttered a cry मतलब थोड़ा सा चिल्ला कर, मतलब थोड़ा सा हैरान होकर चिल्ला कर बोलती है अरे हाँ तुम, my poor Matilda how you have changed. वो बोल रही कि अरे मटल्डी तुम कितनी बदल गई हो। Yes I have had some hard times since I last saw you. तो बोलती है कि हाँ मैं बहुत बुरे टाइम से गुजर रही थी, जब लास्ट टाइम मैं तुमसे मिली थी उसके बाद से मेरी ज़िंदगी में मैंने बहुत बुरा टाइम देखा है। And many miseries and all because of you. और बहुत सारे मिजरीज, मिजरीज मतलब वही आ, परेशानी, बहुत सारी परेशानी संकट से मैं गुजरी हूँ और ये सब तुम्हारी वजह से मैंने झेला है। Me how can that be, वो बोले कि मैं मेरी तो वजह से वो कैसे। You remember that diamond necklace that you lent me to wear to the minister's party. Yes well, Matilda Matilda ने उसको बुलाया कि जो मैंने आपसे नेकलेस लिया था, मांगा था पहनने के लिए, आपको याद है वो? तो बोलती हाँ याद है। अब आगे देखो, well I lost it, what do you mean you brought it back. बोलती कि मैंने, मेरे से वो खो गया था। तो मैडम फॉरेस्टर बोलते क्या मतलब है तुम्हारा, तुमने तो वापस मुझे दे दिया है। I brought you back another exactly like it and it has taken us ten years to pay for it. मैंने आपको रिटर्न तो किया था वो, बट वो सेम टू सेम नेकलेस हम लोगों ने ख़रीद कर आपको रिटर्न किया और उसकी जो ख़रीदने के लिए जो पैसे जमा किए थे उसकी उधारी हमको दस साल लगे पे करने के लिए। It was not easy for us, ये हमारे लिए आसान नहीं था। We had very little but at last it is over and I am very glad. हम लोग ने बहुत मेहनत की और आखिरकार हम लोग ने वो चीज़ कंप्लीट की और अब मैं बहुत खुश हूँ कि हम लोग ने वो सारी चीज़ें पे कर दी। Madam Forester was stunned. Madam Forester जो है एकदम शॉक हो गई, स्टन्ड हो गई। You say that you brought a diamond necklace to replace mine. वो बोलती कि तुम ये बोलना चाह रहे हो कि तुमने ने मेरा नेकलेस घुमा कर मुझे एक डायमंड नेकलेस रिप्लेस करके दिया। Yes you did not notice then. Madam Forester ने उसको पूछा कि तुम ऐसे, तुमने मेरा नेकलेस ये किया, रिप्लेस किया। तो मैडम लॉयसिल बोल रही कि हाँ आपने नोटिस नहीं किया क्या ये चीज़। दे वर वेरी सिमिलर, वो बहुत सेम टू सेम थे। And she smiled with proud and innocent pleasure. अब मैडम लॉयसिल जो है एकदम खुशी से उसको बोल रही थी कि हाँ एकदम सेम टू सेम हम लोगों ने आपके लिए रिप्लेस करके वो ख़रीद कर दिया। Madam Forester deeply moved took both her hands. Madam Forester जो है वो बहुत ही इस चीज़ से बहुत टच हो गई और उसने अपने दोनों हाथ जो है वो जोड़ दिए। O poor Mathilde, mine was an imitation, it was worth five hundred francs at most. अब दोनों हाथ जोड़कर मैडम फॉरेस्टर बोलती है कि मेटल्डी, मैंने जो आपको नेकलेस डायमंड का दिया था वो तो सिर्फ एक इमिटेशन था, नकली था, वो सिर्फ 500 फ्रैंक्स का था और आपने क्या कर दिया, आपने मुझे वो उसकी जगह पे रियल डायमंड का नेकलेस खरीद कर दे दिया। और ये जो था स्टोरी का एंड था। अब मैडम मैडम फॉरेस्टर ने उस मेटल्डी के दोनों हाथ पकड़कर ये सच्चाई बताई कि वो जो था वो नकली था और आपने मुझे रियल खरीद के दिया। अब ये स्टोरी जो है ये हमें बहुत कुछ सिखाती है, खास करके ये मेटल्डी जो है ये इनके साथ ये क्यों हुआ, क्योंकि ये इनके पास जो चीज़ें थी ये उनसे खुश नहीं होती थी। इनको ऐसा लगता था कि दूसरे के पास जो भी है वो ज़्यादा अच्छा है, ज़्यादा बेहतर है, ज़्यादा ब्यूटीफुल है, और ये उसी के चक्कर में इसने ये सब किया। अब क्या हो गया, और दूसरी चीज़ कि इन्होंने झूठ बोला, इन्होंने छुपाने की कोशिश की। अब अगर उसी वक्त बता देती थी कि ये नेकलेस उनसे गुम गया है और ये कितने का है, उसके हिसाब से वो बात कर सकती थी। तो ये सारी चीज़ें जो है इस चैप्टर में हमें सीखने को मिलती है और ये सब लाइफ में एक छोटी सी गलती हमें कितना तकलीफ़ देती है ये यहाँ पर हमें बताया है। सो स्टूडेंट्स, आप ज़रूर इस चैप्टर से कुछ ना कुछ बहुत अच्छी चीज़ें सीखेंगे। बस आप इस चैप्टर को अच्छे से फिर से एक बार चारों पार्ट देख लो, समझो स्टोरी को, और फिर हम लोग इसका क्वेश्चन आंसर्स करेंगे। Okay, thank you for it, have a nice day.